कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल cgpsc e-pathshala में। आप में से लगभग सभी स्टूडेंट को पता चल ही गया होगा कि आयोग के द्वारा राज्य सेवा परीक्षा 2022 यानी कि स्टेट सर्विस एग्जाम 2022 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में आपके सीजीपीएससी प्री और सीजीपीएससी मेंस के संभावित डेट इसमें बताया गया है। अब इस संभावित डेट क्या है आगे हम डिस्कस करेंगे। आयोग के द्वारा पिछले पाँच छह सालों से एक परंपरा फॉलो किया जा रहा था कि जो हमारा आयोग है ये स्टेट सर्विस एग्जाम यानी कि राज्य सेवा परीक्षा का जो नोटिफिकेशन है वह एक परंपरा की तरह 26 नवंबर यानी कि संविधान दिवस के दिन ही आपके राज्य सेवा परीक्षा का नोटिफिकेशन वो जारी करता आ रहा है पिछले पांच छह सालों से। इस साल ये परंपरा टूट जाएगी ऐसा अनुमान लगा जा रहा था। क्यों? क्योंकि हमारे प्रदेश में बहुत सी ऐसी वैकेंसियां हैं जो आरक्षण के कारण रुकी हुई है। बहुत सी वैकेंसी जिसके एग्जाम डेट आ चुके थे, जिसके आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुके थे, उन वैकेंसियों को स्थगित कर दिया गया आरक्षण के कारण। और आरक्षण पर अभी तक कोई निर्णय आया नहीं है। उसके बावजूद भी आयोग ने इस डेट में 26 नवंबर 2022 को संविधान दिवस के दिन ही नोटिफिकेशन जारी करके सबको चौंका दिया। उसने अपनी परंपरा बनाए रखी है। आज मॉर्निंग का आपका हेडलाइन था एक न्यूज़पेपर का, पत्रिका का, कि 26 नवंबर संविधान दिवस के दिन जो आयोग जो नोटिफिकेशन जारी करता आ रहा है पांच छह सालों से, वो परंपरा टूटने वाली है। लेकिन आज के डेट में दोपहर तक आयोग के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी करके उसने सभी को चौंका दिया है। अब आरक्षण पर निर्णय आया नहीं है, आरक्षण पर अभी कोई फाइनल डिसीजन हुआ नहीं है, तो ये भर्ती किस प्रकार से होगी, आरक्षण किस प्रकार से होगा, वो सारी चीजों पर आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए, आयोग ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसने उसमें उसने जो है संभावित डेट बताया है, यानी कि एक्सपेक्टेड डेट। अभी ये डेट क्लियर नहीं है। इस, इसमें बताया गया है कि जो सीजीपीएससी प्री, जो आपका प्री का जो एग्जाम है, प्री का एग्जाम होगा आपका 12 फरवरी को। 12 फरवरी 2023 को प्री का एग्जाम होगा, दो पाली में होगा। पहले आपका सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस का पेपर होगा जो कि सुबह 10 बजे से लेकर के 12 बजे के बीच में होगा, और फिर सीसेट का पेपर होगा जो कि दोपहर 3 बजे से लेकर के 5 बजे के बीच आपके सीसेट के पेपर होगा। ये संभावित डेट है। संभावित डेट क्यों? ये डेट हो सकता है चेंज हो जाए क्योंकि अभी आरक्षण पर निर्णय हुआ नहीं है। देखिए, आप सभी अगर न्यूज पढ़ रहे होंगे तो आपको पता होगा कि हमारी प्रदेश सरकार इस दिसंबर महीने के पहले सप्ताह में यानी कि 1 या 2 तारीख को विधानसभा में एक विशेष सत्र बुला रही है। हमारे प्रदेश के कैबिनेट के द्वारा आरक्षण पर एक आपका प्रस्ताव भी तैयार किया गया है। अगर मैं प्रस्ताव की बात करूं तो हमारे प्रदेश, हमारी जो प्रदेश सरकार है वो एससी, एससी के, वो जो है आपके एससी कैटेगरी को तेरह तेरह परसेंट, एसटी कैटेगरी को बत्तीस परसेंट, ओबीसी को ओबीसी, ओबीसी को जो है सत्ताईस परसेंट और ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस को चार परसेंट रिजर्वेशन देने का उसने प्रस्ताव बनाया है और यह प्रस्ताव आपकी विधानसभा में प्रस्तुत किया जाएगा। और हमारे जो आपकी राज्यपाल है, राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके, उन्होंने भी क्लियर कर दिया है कि आदिवासियों के हित में अगर आपके आरक्षण का विधेयक मेरे पास आता है, यानी कि विधेयक को पहले विधानसभा में प्रस्तुत किया जाएगा, उसके बाद जो है राज्यपाल से अनुमति ली जाएगी, तो राज्यपाल ने पहले ही क्लियर कर दिया है कि अगर आरक्षण के हितों से संबंधित आदिवासियों के हितों से संबंधित आरक्षण वाला अगर कोई विधेयक मेरे पास आता है तो मेरे द्वारा उसे मंजूरी, तत्काल मंजूरी दे दिया जाएगा। ये आपका राज्यपाल का स्टेटमेंट है, ठीक है। तो प्रदेश सरकार ने प्रस्ताव बनाया हुआ है कि कुछ इस प्रकार से आरक्षण का स्ट्रक्चर होगा, यानी कि लगभग 76% सीट जो है ये रिजर्व होगी, बाकी का जो सीट है वो आपके जनरल कैटेगरी के लिए होगा, ठीक है। तो ये कुछ आरक्षण का स्ट्रक्चर होगा, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। अभी जो है कैबिनेट के द्वारा ये प्रस्ताव बनाया गया है। अभी दिसंबर महीने के पहले आपके सप्ताह में या एक या दो तारीख को विशेष बैठक बुलाई गई है विधानसभा की, उसमें इस आरक्षण पर आपका डिस्कशन होगा। राज्यपाल से इस पर हस्ताक्षर के पश्चात ये आपका तत्काल प्रभाव में पारित हो जाएगा, ठीक है। मेंस के अगर हम डेट की बात करें तो मेंस का डेट है आपके मई के महीने में। मई के महीने में 11 से लेकर के 14, 11, 12, 13, 14, चार डेट में आपके मेंस का एग्जाम होने की संभावना है, संभावित डेट है। देखिए विद्यार्थी यहां पर गलती मत कीजिएगा आप स्टूडेंट, यहां पर जो है आवेदन 1 दिसंबर 2022 से लेकर के 20 दिसंबर 2022 तक ही आपके आवेदन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। केवल 20 दिन का समय है, ओनली 20 डेज, ठीक है। 20 दिन का बस समय दिया गया है आपका फॉर्म भरने के लिए। और प्रदेश के जो स्थानीय निवासी है उनके लिए कोई भी एग्जामिनेशन फीस नहीं लगता, फ्री है। तो समय निकाल करके देखिए, कई बार क्या होता है कि लास्ट डेट के आसपास जो है सर्वर पूरा ढप हो जाता है, सर्वर डाउन रहता है, बहुत से स्टूडेंट आपका फॉर्म भर ही नहीं पाते। तो शुरू शुरू में आपके 2, 3, 4, 5 तारीख तक ही आप अपना फॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। कई लोग क्या होते हैं 20 तारीख तक इंतजार करते हैं और 20 तारीख को सर्वर इतना, सर्वर पर इतना लोड रहता है कि पूरा सर्वर क्रैश हो जाता है, बहुत से स्टूडेंट आपका फॉर्म भर ही नहीं पाते, ठीक है। तो ये गलती मत कीजिएगा, दिए गए समय पर आप फॉर्म भर लीजिए। स्थानीय निवासियों को फ्री है, लेकिन ध्यान दीजिएगा अगर फॉर्म में किसी प्रकार का त्रुटि होता है तो उसके करेक्शन के लिए 500 रुपए लिया जाएगा, ठीक है, करेक्शन फ्री नहीं है, तो देख करके अच्छे से फॉर्म भरिएगा, ठीक है। देखिए तो ये है आपका एग्जाम डेट हो गया। देखिए यहां पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि अगर त्रुटि सुधार करता है, वैसे तो जो फॉर्म है वो निशुल्क होगा, लेकिन त्रुटि सुधार की जो अंतिम तिथि है वो रहेगी आपके 23/12/2022 को 12 बजे से लेकर के 24/12/2022 को रात्र 12 बजे तक जो है त्रुटि सुधार किया जाएगा। और जो त्रुटि सुधार है सशुल्क होगा जो कि 500 रुपए होगा। तो फॉर्म को जो है थोड़ा अच्छे से भरिएगा, ठीक है। देखिए यहां पर जो है आपके टोटल टोटल 189 पोस्ट है, ठीक है, 189 पोस्ट है। अगर सबसे ज्यादा पोस्ट की अगर हम बात करें तो इस बार जो है सबसे ज्यादा पोस्ट है आपका नायब तहसीलदार का, 70 पोस्ट है, ठीक है, नायब तहसीलदार का 70 पोस्ट है। और जो आपका डीएसपी है, डीएसपी का यहां पर पोस्ट है आपका, सॉरी डिप्टी कलेक्टर का यहां पर पोस्ट है 15, ठीक है, यहां पर जो है आपका डिप्टी कलेक्टर का जो पोस्ट है, उप जिला अधीक्षक का, डीसी का जो पोस्ट है वो है पंद्रह। यहां पे डीएसपी का पोस्ट अभी मेंशन नहीं हुआ है, तो यह अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में डीएसपी का भी पोस्ट इसमें इंक्लूड किया जाएगा, यानी कि पदों की संख्या बढ़ भी सकती है। ठीक है, आगे आने वाले समय में आपको अपडेट मिल जाएगा। अगर आप यहां पर देखेंगे तो हर साल जो पीएससी नोटिफिकेशन जारी करता है उस नोटिफिकेशन में आपका रिजर्वेशन के साथ जारी करता है, यानी कि एससी कैटेगरी के लिए कितना सीट है, एसटी के लिए कितना सीट है, ओबीसी के लिए कितना सीट है, जनरल के लिए कितना सीट है, लेकिन ये क्लासिफिकेशन इसमें नहीं किया गया है। यानी कि आरक्षण पर अगर कोई फाइनल डिसीजन राज्य सरकार के द्वारा लिया जाएगा उसके बाद एक और नोटिफिकेशन जारी होगा संशोधित वाला, जिसमें पूरा पूरा आपका क्लासिफाइड करके बताया जाएगा कि किस कैटेगरी के लिए कितना सीट रिजर्व्ड है। ठीक है, तो इसलिए जो है ये कॉलम अभी खाली है रिजर्वेशन का। अभी जो अगर मैं, मैंने जैसे आपको बताया कि प्रेजेंट सिनेरियो में प्रदेश सरकार जो है वो एसटी के लिए, एसटी कैटेगरी के लिए जो है लगभग बत्तीस प्रतिशत, ठीक है, यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए, एससी के लिए तेरह प्रतिशत, ओबीसी के लिए सत्ताईस प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस यानी कि सामान्य वर्ग के जो आपके गरीब है उनके लिए चार प्रतिशत सीट रिजर्व, ये ये जो है प्रस्ताव आपके कैबिनेट के द्वारा बनाया गया है, यानी कि लगभग छिहत्तर परसेंट सीट रिजर्वेशन होगा, बाकी का जो बचा हुआ है वो जनरल कैटेगरी के लिए होगा। ठीक है, अगर ये इसको मंजूरी मिल जाता है, क्योंकि दिसंबर के पहले सप्ताह में ये सारी चीजें क्लियर हो जाएगी, इसी कॉन्फिडेंस के साथ ही आयोग के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बहुत से स्टूडेंट तो इसी भ्रम में थे कि जब तक आरक्षण पर निर्णय नहीं आएगा तब तक हम तैयारी शुरू नहीं करेंगे, तब तक तो नोटिफिकेशन भी नहीं आएगा। हो गया सबका सत्यानाश। ठीक है, बहुत आयोग का मजाक उड़ा लिया, आयोग ने अब आपका मजाक बना दिया है। ठीक है, क्योंकि उसने अपनी परंपरा को फॉलो किया है। अब देखते हैं निर्णय क्या आता है आरक्षण के ऊपर। ठीक है, तो इसमें हो सकता है ये पदों की संख्या भी बढ़ेगी आने वाले समय में। ठीक, 189 पोस्ट है। अगर हम इसमें अगर कुछ और चीजों की बात करें, देखिए इसमें जो है जो एग्जाम एग्जाम देने के लिए अगर हम बात करें तो इसमें नॉर्मल जो आपकी शैक्षणिक योग्यता है वो है ग्रेजुएशन। दूसरा अगर हम एज की बात करें तो इसमें इस फॉर्म को भरने के लिए आपका एज होना चाहिए 21, ठीक है, 21 वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए। कब तक? 1 जनवरी 2022 के डेट तक। ठीक है, 1 जनवरी 2022 के डेट तक जो है आपका आपका जो एज है वो 21 कंप्लीट होना चाहिए, रनिंग नहीं, कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, तभी आप योग्य होंगे, क्योंकि शुरू में ही आपका जो है डेट ऑफ बर्थ पूछ लेगा, उसके हिसाब से कैलकुलेट करेगा। अगर आपका 21 ईयर कंप्लीट नहीं है तो ऑटोमेटिकली आपके फॉर्म जो है आगे आगे उसका प्रोसेस होगा ही नहीं। ठीक, ये होना चाहिए। तो देखिए इसमें जो है यहां पे मेंशन है आपका 1 जनवरी 2022 के संदर्भ में आपकी जो आयु है वो कंप्लीट होना चाहिए। आगे और इसमें एज ग्रुप से रिलेटेड और भी इसमें चीजें बताई गई है। देखिए देखिए अगर आप देखेंगे तो जगह जगह पे यहां पर जो है आपका अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ये सारा चीज इसमें मेंशन है, यानी कि reservation तो होगा ही। अभी reservation का इसमें कोई भी डिक्लेरेशन नहीं है। हाँ, यहां पर एक चीज आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जो आपका ओबीसी कैटेगरी के, ओबीसी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, ओबीसी, ठीक है, जो कि आपके नॉन क्रीमी लेयर है, नॉन क्रीमी लेयर जो आरक्षण का लाभ उठा रहे हैं, उन्हें तीन साल का, यानी कि 2021-22, 20-21 और 19-20 का जो है उन्हें आय प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, आय प्रमाण पत्र बना करके रखिएगा पीछे आपके पिछले तीन सालों का, पिछले तीन सालों का आय प्रमाण पत्र ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट को नॉन क्रीमी लेयर जो आरक्षण का लाभ उठा रहे हैं उन्हें प्रस्तुत करना अनिवार्य है। तो अभी से बंदोबस्त कर लीजिए पिछले तीन साल के आप इन आय प्रमाण पत्र का। ठीक है, आयु संबंधित चीजें हो गई। और अगर कुछ चीजें इसमें अगर हम देखें तो ये तो डिप्टी कलेक्टर, देखिए अगर देखिए इसमें डीएसपी का ऑलरेडी सारा चीज मेंशन किया गया है, इसमें ही बताया गया है कि जो डीएसपी पद के जो उम्मीदवार है, देखिए अगर हम आयु सीमा की बात करें, आयु सीमा यहां पर देखिए, यहां पर बताया गया डीएसपी के अतिरिक्त अन्य पद। अगर हम डीएसपी की बात करें तो, तो जो आपका डीएसपी का पोस्ट है, डीएसपी के पोस्ट के लिए जो आयु सीमा है वो है 21 से लेकर के 28 वर्ष, ये निर्धारित है। इसमें और भी अन्य छूट मिलेगा। लेकिन अगर डीएसपी के अलावा अन्य पदों की हम बात करें, जैसे नायब तहसीलदार हो गया, डिप्टी कलेक्टर हो गया, आबकारी अधिकारी हो गया, इन सभी पोस्ट की अगर हम बात करें तो अभ्यर्थी की जो आयु है वो 21 वर्ष पूर्ण कर ली हो किंतु 30 वर्ष से अधिक ना हो, यानी कि 21 से लेकर के 30 वर्ष के बीच में होना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ इसमें मेंशन किया गया है कि स्थानीय निवासियों के अभ्यर्थियों के लिए जो है अधिकतम आयु 35 वर्ष, 35 वर्ष यहां पे जो है मैक्सिमम एज यहां पे निर्धारित है। साथ ही साथ जो है देखिए 35 वर्ष निर्धारित है और 5 वर्ष का इसमें अतिरिक्त छूट होगा स्थानीय निवासियों को। 30 तक की तो इसकी आयु है, लेकिन 5 वर्ष का अतिरिक्त छूट दिया गया है। इसके अलावा एसटी, एससी, ओबीसी, निःशक्त जन, परित्यक्त महिलाएं, सभी के सभी अगर आपके reservation को इसमें इंक्लूड कर दिया जाए तो ये बढ़ करके 45 वर्ष भी किया जा सकता है। पूरे के पूरे नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़िएगा, इसे पूरा मेंशन है। लेकिन इसमें मैक्सिमम एज ग्रुप छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासियों के लिए कितना है, वो है आपका 35%, ठीक है। और जो दूसरे स्टेट के जो आपके स्टूडेंट है, तो दूसरे स्टेट के दूसरे स्टेट के जो आपके कैंडिडेट है वो जनरल कैटेगरी के तौर पर यहां पर एग्जाम दे सकते हैं, ये भी इसे मेंशन किया गया है, ठीक है। इसके अलावा इसमें बताने के लिए और कुछ, हाँ देखिए इसमें मेंशन किया हुआ है कि प्रारंभिक परीक्षा का अंक सूची जारी नहीं किया जाएगा। ये तो हर साल विवादों में रहता है, अगर अंक सूची जारी करे तो बहुत से आपके दावा आपत्ति वाली चीजें ऑलरेडी हट जाएगी, ठीक। देखिए इसमें बताया गया है कि जो आपके वास्तविक प्राप्तांक है यानी कि सीजीपीएससी प्री की, उसकी जो प्रवीण सूची बनेगी और प्रवीण सूची वर्गवार 15 गुणा अंतिम अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए चिन्हांकित किया जाएगा। यानी कि 15 गुना बात हो रहा है, 189 पोस्ट है अभी वर, अभी वर्तमान में, इसका 15 गुना यानी कि ये लगभग होगा आपका 2835, ठीक है, 2835, 2835 जो है मेंस देंगे, पंद्रह गुना कैंडिडेट, ठीक है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि स्थानीय बाहर के बाहर के जो आपके आवेदक है यानी कि दूसरे स्टेट के है, उन्हें चार सौ रुपए, उनसे चार सौ रुपए आवेदन शुल्क लिया जाएगा। छत्तीसगढ़ के निवासियों के लिए ये राशि फ्री है, ठीक। इसके अलावा और तो कुछ इसमें नहीं है। हाँ, त्रुटि सुधार के लिए पाँच सौ रुपये का अतिरिक्त शुल्क लगेगा। बाकी इसमें कुछ प्रमाण पत्र अटैच किए गए हैं, कुछ प्रमाण पत्र यानी कि कोई जो निशक्त जन है उन्हें ये प्रमाण पत्र संलग्न करना जरूरी है। निशक्त जन या कोई आपके ब्लाइंड कैंडिडेट है जिन्हें दिखाई नहीं देता तो वो अपने साथ लिखने के लिए सह लेखक लेके जाते हैं, तो उनके उनको भी जो है एक प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना जरूरी है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें मार्किंग सिस्टम की, तो मार्किंग सिस्टम देखिए इसमें बताया गया है आपका मार्किंग सिस्टम, एक मिनट देखिए इसमें बताया गया है, अगर मैं अभी यहाँ पे केवल प्री की बात कर रहा हूं, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो पेपर होगा, पेपर भाग एक भाग दो, इसमें जो है आपके 50 प्रश्न दिए जाएंगे, ठीक है। भाग एक और भाग दो में यानी कि टोटल 100 अंक होंगे, दो पार्ट में होगा, 50-50 प्रश्न दिए जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा और प्रत्येक सही उत्तर के दो अंक दिए जाएंगे और प्रत्येक गलत उत्तर में जो है ध्यान दीजिएगा निर्धारित अंक का एक तिहाई अंक काटा जाएगा। तो यहां पे निर्धारित अंक कितना है, दो। कई स्टूडेंट क्या सोचते हैं कि आपके राइट अटेम्प्ट करने पर दो मार्क्स मिलेगा और गलत अटेम्प्ट करने पर मात्र 0.33 मार्क्स कट होगा, तो ये गलत है। इसमें क्या लिखा हुआ है, निर्धारित अंक का एक तिहाई काटा जाएगा। तो निर्धारित अंक कितना है, दो, दो का एक तिहाई कितना होगा, ये होगा 0.66 या 0.67, ठीक है, इतना आपका माइनस होता है। तो ये सारा चीज इसमें दिया गया है, सारा बेसिक इंफॉर्मेशन है। तो रिजर्वेशन पे निर्णय आएगा सरकार का, राज्यपाल के द्वारा भी आपका ऑलरेडी संकेत दे दिया गया है कि आदिवासियों के हित में आरक्षण से संबंधित अगर विधेयक मेरे पास आता है तो तत्काल प्रभाव में मंजूरी दे दी जाएगी। समय अभी निकला नहीं है, जो भी स्टूडेंट अभी तक प्रिपरेशन शुरू नहीं किए हैं प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, रिवीजन का समय भी है। जो, जो लोग ऑलरेडी प्रिपरेशन कर चुके हैं, अभी आपका दिसंबर का महीना बचा है, दिसंबर जनवरी फरवरी, लगभग ढाई महीने का समय है आप लोगों के पास, ज्यादा से ज्यादा चीजों को रिवाइज कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन अभी थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड आ रहे हैं और क्वेश्चन जो घुमा करके आ रहे हैं वो आ रहे हैं छत्तीसगढ़ से, तो थोड़ा सा देख करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा, एलिमिनेट करके आगे आने वाले समय में और एक वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें क्वेश्चन किस प्रकार से अटेम्प्ट करना है, किस प्रकार से एलिमिनेट करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, वो सारा चीज हम डिस्कस करेंगे। किस सेक्टर से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं उन सारी चीजों पर हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही।